So welcome all of you dear students. अब हम लोग कंटिन्यू करेंगे जो रिमेनिंग प्रॉब्लम्स थे हमारे, और हम क्वेश्चन नंबर 16 से शुरू करेंगे क्योंकि बाकी के तो हम ऑलरेडी कर चुके थे, लाइक 12, 13, 14, 15 हम पिछले वीडियो में कर चुके थे। मैं चाहता तो पूरा एक साथ ही कर सकता था, बट then वो वीडियो बहुत लंबा बन जाता है, right. So it is difficult for you to sit at one place and study. तो इसलिए मैंने उसको पार्ट्स में बनाया, दो पार्ट्स में। और let us start करते हैं। See, so question number 16, during a stunt a cyclist considered to be a particle is undertaking horizontal circles inside a cylindrical well of radius 6.05 meter। मतलब ले देखिए, सिंपल सी बात है कि वेल ऑफ डेथ है। Well of death lecture number 3 में डिस्कस किया हमने, right. If the necessary friction coefficient is 0.5, by how much minimum speed should the stunt artist maintain? Mass of the artist is 50 kg. If he she increases the speed by 20%, how much will the force of friction be? ठीक है, तो let us सी। तो पहले तो डेटा लिख लेते हैं। The data हमको रेडियस दिया हुआ है 6.05, मास दिया हुआ है और हमको म्यू दिया हुआ है और मिनिमम स्पीड, क्योंकि ये एक वेल ऑफ डेथ की तरह है। ऐसे मैं डायग्राम भी बना देता हूँ। ये फोर्सेस एक्ट होंगे उसके ऊपर, नॉर्मल रिएक्शन एक्ट होगा टुवर्ड्स the centre, तो नॉर्मल रिएक्शन ही सेंट्रीपिटल फोर्स होगा और फ्रिक्शन और mg इस तरह से एक्ट होंगे। ठीक है, मिनिमम स्पीड में क्या होता है, देखो हम मिनिमम स्पीड का डायरेक्टली फॉर्मूला जानते हैं। मिनिमम स्पीड में the force of friction is maximum. Maximum मतलब वो होता है म्यू एन, और हम लोग ने इक्वेट किया था mu n equal to m g, और आंसर आता है we minimum का सीधा आर जी बाई म्यू। देखो हमने लेक्चर नंबर 3 में डायरेक्टली ये फॉर्मूला पढ़ लिया था। ये फॉर्मूला आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो because well of death तो आप टेक्स्ट बुक में डिस्कस करते ही हो। तो मिनिमम स्पीड का फॉर्मूला है root of r g by mu. जब स्पीड मिनिमम होता है ना तो फ्रिक्शन मैक्सिमम होता है, और फ्रिक्शन को आप म्यू एन लिख सकते हो। मतलब फ्रिक्शन इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, क्योंकि जब आप कम स्पीड में चल रहे हो तो आपका गिरने का चांसेस ज़्यादा है, और आपको बचाने वाला कौन है, सिर्फ फ्रिक्शन है। तो जब फ्रिक्शन मैक्सिमम होगा तो वो आपका मिनिमम स्पीड होगा, और इससे ज़्यादा स्पीड में आप चलाओगे तो गिरने का पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा स्पीड में चलाओगे तो n equal to m v square by r, v ज़्यादा होगा तो आपका नॉर्मल रिएक्शन ज़्यादा, मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स ज़्यादा होगा, तो आप गिरोगे नहीं। एनीवेज, मिनिमम स्पीड का ये फॉर्मूला है। अब आपको इसमें करना तो कुछ है नहीं, आप आर जानते हो, आप जी जानते हो, जी को 10 डालेंगे, आप म्यू डालते हो, और ये विदाउट एनी मतलब लॉगबुक सॉल्व हो जाएगा। आप मल्टीप्लाई कर लेना, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। तो आंसर आएगा 11 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या है, अगर उसने अपना स्पीड बढ़ा दिया 20% ज़्यादा, देखो अगर एक बार है ना मिनिमम से ज़्यादा हो गया ना स्पीड, है कि नहीं, तब उसका गिरने का पॉसिबिलिटी नहीं है। मतलब अब तुम फ्रिक्शन के लिए म्यू एन वाला फॉर्मूला यूज़ नहीं कर सकते। तो फ्रिक्शन के लिए म्यू एन वाला फॉर्मूला कब यूज़ हो सकता है, ध्यान से सुन लेना। जब फ्रिक्शन मैक्सिमम हो। फ्रिक्शन मैक्सिमम हो मतलब वो limiting force of static friction हो। वो limiting force of static friction कब होगा? जब body on the verge of sliding है। अब ये on the verge of sliding नहीं है, बट एक चीज़ तो अभी भी पक्का है कि ना तो वो ऊपर की तरफ जा रहा है ना तो वो नीचे की तरफ जा रहा है। जो अपना cyclist है जो वेल ऑफ डेथ में घूम रहा है, ना तो वो ऊपर की तरफ जा रहा है ना तो नीचे की तरफ, राइट। वो उसी सर्कल में हॉरिजॉन्टली घूम रहा है। तो मैं ये तो लिख सकता हूँ ना कि अभी भी F is equal to mg। तो अगर मैं F को mg लिखूंगा तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा है कि मिनिमम स्पीड होगा तो ही F को mu n लिख सकते हैं, करेक्ट है। लेकिन हमारे केस में स्पीड उससे ज़्यादा है, 20% ज़्यादा है, करेक्ट है। क्योंकि 20% ज़्यादा है तो मैं तो ये नहीं लिख सकता F is not equal to mu n, नहीं तो बच्चे गलत कर लेंगे। कुछ बच्चे लिखेंगे force of friction equal to mu n, अरे आप यूज़ ही नहीं कर सकते हो फॉर्मूला, क्योंकि ये लिमिटिंग वाला सिचुएशन ही नहीं है, करेक्ट है। तो F is not equal to mu n ये पक्का है। बट एक चीज़ अभी भी लिख सकते हैं कि ऊपर वाला फोर्स इक्वल टू नीचे वाला फोर्स, क्योंकि व्हीकल तो नीचे गिर नहीं रही है, करेक्ट है। तो अगर हम लिखेंगे F equal to mu n, F equal to m g, तो m और g दोनों पता है, 50 इंटू 10 500, खत्म। भले क्वेश्चन देखने में बड़ा ईजी लगा लेकिन कॉन्सेप्चुअल था। आप याद रखना कि वो F equal to mu n ना कभी भी नहीं यूज़ कर सकते। वो F equal to mu n सिर्फ तब यूज़ कर सकते हैं जब वो limiting force of static friction वाला सिचुएशन हो। ऐसा तब होता है जब body on the verge of skidding होता है। On the verge of skidding कब था? जब v minimum था। अब तो स्पीड उससे ज़्यादा है ना, 20% ज़्यादा है, तो गिरने की पॉसिबिलिटी तो नहीं है, तो आप F को म्यू एन नहीं लिख सकते। लेकिन आप F को mg लिख सकते हो, क्योंकि बॉडी ना तो ऊपर जा रही है ना तो नीचे जा रही है, इसलिए फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का ये फॉर्मूला है। I hope you understood this sum. आप सोचना थोड़ा इसके बारे में, राइट। अब 17 सम की तरफ चलते हैं। A pendulum consisting of a massless string of length 20, तो मैं इस स्ट्रिंग का लेंथ जानता हूँ, और देखो जब ये पेंडुलम नहीं घूमेगी ना तो ये बॉब सी के पोजीशन पे, मतलब खाली पेंडुलम को ऐसे लटका दिया, राइट, तो वो कौन से पोजीशन पे होगा? सी वाले पोजीशन पे। जब घूमेगा तो ऑफकोर्स थोड़ा ऊपर की तरफ जाएगा तो ए पे है, correct. So a pendulum consisting of massless string of length 20 centimetre and tiny bob of mass 100 gram, correct, is set up as a conical pendulum. तो मास लेंथ दिया है स्ट्रिंग का, मास दिया है बॉब का। Its bob now perform 75, bob now perform 75 RPM, मतलब bob perform circular motion with 75 RPM frequency. तो आप ज़रा वर्डिंग्स थोड़ा मिस हो गया कुछ, आप देखना। इसका मतलब होता है कि इसका बॉब जो है, ये वाला जो रेड कलर का पॉइंट है, वो अब घूमने लगा with what frequency? 75 RPM। Calculate kinetic energy and increase in the gravitational potential energy. Calculate kinetic energy and increase in the gravitational potential energy of the bob. क्योंकि देखो बॉब जब नहीं घूम रहा था तो यहाँ पे था, सी पे, क्योंकि वो घूमने लगेगा तो थोड़ा ऊपर एक ही तरफ चला जाएगा। तो क्वेश्चन क्या पूछा है आपको, देखो आपको दो क्वेश्चन पूछा है कि काइनेटिक एनर्जी पूछा है और increase in the gravitational potential energy. तो स्टार्ट करें, चलो।
पहले डेटा लिख लेते हैं, डेटा सब आप पढ़ लेना। काइनेटिक एनर्जी सीधा सीधा फॉर्मूला हाफ mv square, और बॉब की वेलोसिटी हम जानते हैं क्योंकि हमने कोनिकल पेंडुलम पढ़ा हुआ है। कोनिकल पेंडुलम हम पढ़ते हैं लेक्चर नंबर 4 में, शायद 4 में पढ़ते हैं, राइट। लेक्चर नंबर 4 में हमने पढ़ा है, लेक्चर नंबर 4 अपलोडेड है, लेक्चर नंबर 5 अपलोडेड है, लेक्चर नंबर 6 भी अपलोडेड है। लेक्चर नंबर 6 में मैंने मोमेंट ऑफ इनर्शिया स्टार्ट कर लिया, राइट। अब लेक्चर नंबर 7 8 बाद में करूंगा अपलोड, पहले सम्स कर देता हूं क्योंकि बच्चों का बहुत प्रेशर था सम्स के लिए, तो आप फटाफट देखो नहीं तो ये वीडियो भी बहुत बड़ा हो जाएगा, right. Let us start. So kinetic energy का फॉर्मूला है हाफ mv square, और v को हम लिख सकते हैं root of r g tan theta. ये हमने डायरेक्टली पढ़ा है, बॉब का स्पीड होता है root of r g tan theta. तो अगर मैंने root of r g tan theta substitute किया और स्क्वायर में, तो आर जी टैन थीटा हो जाएगा सिर्फ। अब प्रॉब्लम क्या है देखो, ना तो मुझे आर पता है ना तो मुझे थीटा पता है, लेकिन मुझे उन लोगों ने फ्रीक्वेंसी दी है और उसको मैंने हर्ट्ज में कन्वर्ट किया। RPM होता है रेवोल्यूशन पर मिनट, उसको 60 से डिवाइड करो तो वो रेवोल्यूशन पर सेकेंड हो जाएगा, यानी कि वो हर्ट्ज हो जाएगा, राइट। टाइम पीरियड का फॉर्मूला है पेंडुलम का 2 pi root of L cos theta by g, 2 pi root of L cos theta by g। तो फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का उल्टा होता है, तो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होगा 1/2 pi root of g by L cos theta, 1/2 pi root of g by L cos theta. Frequency मैं जानता हूँ, राइट, मैं जी भी जानता हूँ, जी को मैं पाई स्क्वायर तो 10 दिया और जी 10 है। अब मैं क्या करूँगा, स्क्वायर कर लूँगा और एल कॉस थीटा फाइंड कर लूँगा। देखो मैंने स्क्वायर किया और एल कॉस थीटा ढूंढ लिया। कितना है एल कॉस थीटा? 0.16। याद रखना एल कॉस थीटा बड़े बड़े काम की चीज़ है, मैं याद रखूँगा। खैर मेरे को फिलहाल तो थीटा चाहिए था। देखो एल कॉस थीटा 0.16 है तो कॉस थीटा मिल जाएगा, राइट। तो कॉस थीटा 0.8 आया, लेकिन आप एल कॉस थीटा भी याद रखना 0.16, और ऑफकोर्स कॉस थीटा भी पता है 0.8। आगे बढ़े तो मुझे एंगल मिल गया, ठीक है। अब मैंने आपको पहले ही पढ़ा है कि आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो मालूम है, कॉस थीटा मालूम है तो आपको सब मालूम है। कैसे करते हैं बताओ, एक ट्रायंगल बना लेंगे। कॉस मतलब क्या होता है, एडजेसेंट अपॉन, अच्छा कॉस थीटा 0.8 का मतलब था 0.8 अपॉन 1, और कॉस थीटा क्या होता है, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनस, तो 0.8 अपॉन 1 बराबर है। ये थीटा मान लिया तो 0.8 अपॉन 1, तो बाय पाइथागोरस थ्योरम ये जो बचा हुआ साइड है ये कितना होगा, 0.6, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम से ये 0.6 आ गया। अब हम लोग को क्या चाहिए था यहाँ पे, देखो हमारा ये काइनेटिक एनर्जी, मैं आपको बताता हूँ काइनेटिक एनर्जी का क्या आंसर था, हाफ mrg tan theta, बराबर है। अगर आप ध्यान से अक्कल लगाओ तो देखो हमको आर पता नहीं है लेकिन एल पता है, और आर और एल कैसे कनेक्ट होंगे, by sine. Sine theta is R upon L. अगर sine theta R upon L है तो मैं आर के जगह पे लिख सकता हूँ एल साइन थीटा। और अब मैं सब कुछ पता चल गया। देखो एम हम लोग को दिया हुआ था, हम लोग को L भी दिया हुआ था, साइन थीटा आप इस ट्रायंगल से निकाल लो, sine theta is 0.6 upon 1, tan theta is 0.6 upon 0.8, 0.6 upon 0.8 मतलब 6 अपॉन 8 या 3/4, ठीक है। चलो मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ तो आंसर आएगा इतना। अब और एक बात, गवर्नमेंट बुक में इस क्वेश्चन का आंसर रॉन्ग दिया है, काइनेटिक एनर्जी गलत दिया है। उन्होंने लिखा है 0.45 जूल्स, करेक्ट आंसर है 0.045 जूल्स। तो गवर्नमेंट बुक में ये आंसर फिलहाल तो रॉन्ग दिया, हो सकता है अगले साल फिर वो नया जब प्रिंट करें तो वो लोग चेंज कर ले, बट अभी फिलहाल तो बुक में रॉन्ग दिया आंसर, राइट। 0.045 जूल दिया है, बट क्या आंसर है, सॉरी उन्होंने 0.45 दिया है बट आंसर 0.045 है, करेक्ट है। चलो अब पोटेंशियल एनर्जी की बात करते हैं। चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी पूछा है, करेक्ट है। चेंज मतलब डेल्टा पी। क्या पहले बॉब यहाँ पे था जब वो घूम नहीं रहा था, तो इस लाइन को मैं रेफरेंस मान लूँगा। रेफरेंस मतलब मैं हाइट को यहाँ से मेजर करूँगा, ठीक है, ये सी वाले लाइन से। तो वो घूमने की वजह से ए तक आ गया, तो पोटेंशियल एनर्जी कितना बढ़ा? यहाँ पे अगर ज़ीरो था, देखो यहाँ पे मैं डेटम मान लेता हूँ, आधे बच्चों को डेटम का मतलब ही नहीं मालूम है। डेटम मतलब रेफरेंस लाइन, वो लाइन जहाँ पे हम पोटेंशियल एनर्जी को ज़ीरो मान के चलते हैं। तो यहाँ पे अगर पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो था तो यहाँ पे MGH होगा, क्योंकि यहीं से हाइट मेजर हो रही है। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितना हुआ, MGH, MGH। अच्छा ये H क्या होगा, देखो ये OCH होगा, OC minus OB, H मतलब OC minus OB। और आपको थोड़ा भी ट्रिग्नोमेट्री आता है तो देखो OC तो L है, उसका छोड़ दो आप, लेंथ ऑफ the string है। OB by trigonometry is what, L cos theta. आप ट्रिग्नोमेट्री यूज कर लेना, कॉस थीटा आएगा OB by L, तो ये L cos theta आएगा, ठीक है। अब लो आप L common ले लो, तो MGL in the bracket 1 minus cos theta, इस ट्रायंगल ये कॉस थीटा हम पहले से ही जानते थे, यहाँ सब्सटीट्यूट कर लो, ये आंसर आ जाएगा। तो उनकी पोटेंशियल एनर्जी की आंसर तो करेक्ट है, करेक्ट दिए गवर्नमेंट बुक ने। गवर्नमेंट बुक से गलत क्या हुआ है, काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी उनकी गलत है, पोटेंशियल एनर्जी उनकी सही है, change in potential energy, right. अब और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 18th। A motorcyclist is undergoing vertical circles inside sphere of death. सब जानते हैं स्फीयर ऑफ डेथ के बारे में। The speed of the motorcycle varies between 6 and 10। अब इसका मतलब क्या होता है, देखो जब वो हम सब जानते हैं, हमने देखो वर्टिकल सर्कुलर मोशन पढ़ा है, लेकिन हमारा जो वर्टिकल सर्कुलर मोशन था उसमें एक स्टोन था या एक मास था जिसको हमने थ्रेड से बांध के घुमाया ऐसे, करेक्ट है। अब ये जो है ना, ये आप इसको एकदम उसी की तरह मान लो। चलो मैं आपको डायग्राम बनाता हूँ। देखो आप, मैं आपको बताता हूँ कि ये जो स्फीयर ऑफ डेथ है वो एग्जैक्टली वर्टिकल सर्कुलर मोशन की तरह ही है, बस टेंशन के जगह पे कुछ और आएगा। आप एक मिनट देख लो खाली सी। Calculate the diameter of the sphere, how much minimum values are possible for these two speeds. तो आप डायग्राम देखो पहले, ये तो सबसे ज़्यादा स्पीड लोएस्ट पॉइंट पे होता है, ये हम सब जानते हैं। सबसे कम स्पीड हाईएस्ट पॉइंट पे होता है। तो उन लोगों ने स्पीड बोला है कि 6 और 10 के बीच में वेरी हो रहा है, मतलब जब वो टॉप पे होगा तो उसका स्पीड 6 होगा और जब वो नीचे होगा तो उसका स्पीड 10 होगा। डायमीटर पूछा है, करेक्ट है। अब ध्यान से सुनना, सॉल्यूशन डायग्राम बन गया। अब देखो ये डायग्राम तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन की तरह ही है, खाली फ़र्क इतना है कि वहाँ पे टेंशन के जगह पे यहाँ नॉर्मल रिएक्शन है। वहाँ पे धागा था तो टेंशन था, अब यहाँ पे धागे के जगह पे क्या हो रहा है कि तुम्हारा व्हीकल जब स्पीयर पे चल रहा होगा तो स्पीयर पे फोर्स लगाता हुआ चलेगा तो नॉर्मल रिएक्शन आएगा, करेक्ट है। तो I hope you can understand that. तो in place of spear, in place of tension we have normal reaction here. और आगे बढ़ते हैं, देखो बहुत सिंपल है। हाईएस्ट पॉइंट, इसको मैंने डेटम मान लिया, डेटम मतलब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी को जीरो मान के चलूँगा, करेक्ट है। देखो मैं तीसरा वीडियो नहीं बनाऊंगा प्रॉब्लम्स पे, अब ये इसमें जितना भी टाइम लगे हम ख़त्म करेंगे प्रॉब्लम्स, करेक्ट। तो ये डेटम है हमारा, तो डेटम मतलब हाइट यहाँ से मेजर होगी। अगर यहाँ से हाइट मेजर करूँगा तो एच का हाइट होगा 2 radius, 2 times of radius, ठीक है। Law of conservation of energy between H and L, क्योंकि फ्रिक्शन तो है नहीं यहाँ पे, कुछ एनर्जी लॉस नहीं होगा, तो by law of conservation of energy between H and L अगर मैंने निकाला तो क्या लिख सकता हूँ, total energy at L equal to total energy at H, बराबर है। अब टोटल एनर्जी मतलब क्या होगा, देखो एक मिनट मैंने कुछ गलत किया है, मैं चेंज कर लेता हूँ, एक सेकेंड, ये मैंने कुछ गलत किया है, प्लीज़ एक मिनट। ये total energy at L equal to ऐसे होना चाहिए था, total energy at L equal to total energy at H, और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आना चाहिए था, नेक्स्ट स्टेप क्या आना चाहिए था, kinetic energy at L plus potential energy at L equal to kinetic energy at H plus potential energy at H, ठीक है, ऐसे आना चाहिए था। अब देखो काइनेटिक एनर्जी एट एल क्या होगा, half m v L square, potential energy तो एल पे जीरो है, करेक्ट है। यहाँ पे हाइट पे क्या आएगा, kinetic energy at highest point half m v h square plus m g into, देखो इसका हाइट 2r है, 2r 2r, बस m cut गया और 2 से मल्टीप्लाई कर लो, पहले m को काट लो, 2 से मल्टीप्लाई कर लो तो ये VL square, ये तो 0 हो गया, ये VH square और ये 2 आ गया यहाँ पे, और ये 2r जो है मैंने इसको डायामीटर लिख लिया, तो ये डायामीटर हो गया। तो बस मुझे ये ऑलरेडी पता है, ये ऑलरेडी पता है, G10 पता है, तो D मिल गया, तो D आ गया 3.2। Is that clear? तो ये डायमीटर मिल गया। अब उन लोग ने क्या पूछा है, देखो ये मिनिमम स्पीड नहीं थे, मिनिमम स्पीड वाला हम ऑलरेडी जानते हैं। उन लोग ने पूछा है कि मिनिमम वैल्यू क्या हो सकते हैं टॉप और लोएस्ट पॉइंट पे, तो हम ऑलरेडी जानते हैं ना, टॉप मोस्ट पॉइंट पे मिनिमम स्पीड है रूट ऑफ RG और लोएस्ट पॉइंट पे मिनिमम स्पीड है रूट ऑफ 5 RG। Top पे रूट ऑफ RG, lowest पे रूट ऑफ 5 RG, ये हमने वर्टिकल सर्कुलर मोशन में पढ़ा हुआ है, करेक्ट। तो आप देख लेना, टॉप पे रूट ऑफ ये हाईएस्ट पॉइंट पे रूट ऑफ RG और लोएस्ट पॉइंट पे रूट ऑफ 5 RG। तो रूट ऑफ RG, are हम जानते हैं ऑलरेडी, अभी तो निकाला, डायमीटर 3.2 होगा तो रेडियस 1.6 होगा, करेक्ट। तो इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। तो ये बहुत डिफिकल्ट सम तो नहीं था, करेक्ट है। अब 19 सम देखते हैं।
A metallic, आप क्वेश्चन पे ध्यान दो, a metallic ring of mass 1 kg has moment of inertia 1 kg metre square. मतलब एक रिंग है जिसकी moment of inertia 1 kg metre square है when rotating about its diameter, जब वो अपने डायमीटर के अबाउट घूम रहे हैं रिंग, फिर उसको मेल्ट कर दिया और उसका डिस्क बना लिया, डिस्क ऑफ सेम रेडियस, ठीक है। ऑफ कोर्स अगर उसी को मेल्ट, रिंग को मेल्ट करके डिस्क बना लिया तो मास थोड़ी बदलने वाला है, mass will also remain the same. तो मास भी सेम है, रेडियस भी सेम है। How much will its moment of inertia be when rotated about its own axis? जब भी ऐसा बोला जाए rotated about its own axis, इसका मतलब होगा कि rotated about an axis which is passing through the centre and perpendicular to the plane. मतलब पहले कैसे रिंग को कैसे घुमाया था अबाउट the diameter, तो अबाउट डायमीटर घुमाया तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया था 1 kg metre square. अब उन लोगों ने क्या किया, एक उस रिंग को उन लोगों ने डिस्क में कन्वर्ट कर लिया, और जब डिस्क को घुमाएंगे about an axis passing through the centre and perpendicular to the plane, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा देखते हैं। चलो सी डायग्राम भी बना लेते हैं, don't worry. तो ये रिंग है और ये रिंग के इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिया है, देखो ये अबाउट डायमीटर, ठीक है, और इसका इस एक्सिस के अबाउट पूछा हुआ है, करेक्ट है। तो ID दिया हुआ है, ID 1 kg metre square है। और हम जानते हैं कि देखो अगर ये एक्सिस होता है ऐसा वाला vertical axis and passing through the centre, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया रिंग का होता mr square, लेकिन ID होगा तो आंसर आएगा mr square by 2। ID of the ring is mr square by 2, और ये mr square by 2 ही दिया है हमको 1 kg, ठीक है। तो मैं mr square by 2 1 kg जानता हूँ। अब बहुत सिंपल सी बात है कि जब इन्होंने इस रिंग को डिस्क में कन्वर्ट कर लिया मेल्ट वेल्ट करके, तो मास भी नहीं बदला, रेडियस भी नहीं बदला, ऐसा बोला है कि रेडियस सेम है। और डिस्क का moment of inertia about this axis क्या होता है, mr square by 2 ही होता है, करेक्ट है ना, mr square by 2। और mr square by 2 मैं ऑलरेडी जानता हूँ 1, तो आंसर 1 आएगा। तो ये काफ़ी ईजी सम था। मतलब देखो कुछ तो सम्स इतने टफ है कि मतलब क्या कहना, राइट, और कुछ सम्स काफ़ी इजी भी है, लाइक एक दो क्वेश्चंस इजी है बट मोस्टली सब डिफिकल्ट है। इसीलिए लेक्चर नंबर 5 में मैंने सॉल्व्ड प्रॉब्लम्स भी समझाए बच्चों को। तो कुछ बच्चे पूछ रहे थे सर ये तो सॉल्व्ड है, इसका आप क्यों वीडियो बना रहे हो? अरे वो सॉल्व्ड है, फिर भी मैं अगर समझाऊंगा तो डेफिनेटली वो अलग तरीके से समझाऊंगा as compare to that in the government book, right. मैं डायग्राम्स भी बनाऊंगा जहाँ ज़रूरत होगी। चलो आगे बढ़ते हैं, 20th question. So dear students, let us move on to question number 20 now. Question number 20 है, A big dumbbell is prepared by using a uniform rod of mass 60 gram and length 20 centimeter. Two identical solid spheres of mass 50 gram and radius 10 centimeter are at the two ends of the rod. Calculate moment of inertia of the dumbbell when rotated about an axis passing through the center and perpendicular to the length. तो देखते हैं कैसे कर सकते हैं सम। Let us start. तो begin करते हैं। See, First let me write down the data. MR means mass of the rod, LR means length of the rod, MS मतलब मास ऑफ the spear और RS मतलब रेडियस ऑफ the spear. और सिचुएशन कुछ इस तरह से दिखेगा अगर आप डायग्राम को देखो तो। आप डायग्राम को देखो तो देखो हमको करना क्या है, ये एक्सिस के अबाउट हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है 10 और इसका रेडियस भी है 10। ओके, तो ये डायग्राम भले बराबर से बना नहीं है, मतलब ऐसा स्पीयर एक्चुअली उस साइज़ के हिसाब से छोटा बना है, बट आप याद रखना क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ये 10 है, करेक्ट। ये जो डिस्टेंस है ये यहाँ से यहाँ तक ये 10 है, 10, ये 10 है, और ये रॉड का भी यहाँ से यहाँ तक 10 है। तो ये जो टोटल होगा ना, ये दोनों एक्सिस के बीच का डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस, इस एक्सिस से लेके इस एक्सिस तक का डिस्टेंस, जिसको मैं ए बुलाऊंगा, आप याद रखना ए बुला रहा हूँ मैं उसको, तो A will be equal to 20। So मैं फिर एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, ए मतलब क्या, A is nothing but distance between which two axis. A मतलब ये देखो, ये एक्सिस और ये एक्सिस के बीच का डिस्टेंस। तो इसमें यहाँ से यहाँ तक तो रॉड का 10 सेंटीमीटर है और इसके आगे स्पीयर का 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो रॉड के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने में अबाउट this axis. इस एक्सिस के अबाउट अगर आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालोगे तो रॉड को तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि रॉड के लिए तो ये एक्सिस सीधा कहाँ से पास हो रहा है, सेंटर ऑफ मास। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला सीधा आएगा straight away ML square by 12, ML square by 12। लेकिन स्पीयर के लिए ये एक्सिस है ना बाहर है, मतलब ये स्पीयर से पास नहीं हो रहा है, बट ये एक्सिस इसको पैरेलल है। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करेंगे तो आंसर आएगा IC plus MA square, IC plus MA square. MA मतलब of course mass of the sphere, जो इसके लिए होगा वही इसके लिए भी होगा, same IC of the sphere plus MA square. तो ये आंसर कहाँ से है भाई, parallel axis theorem. Parallel axis theorem इसलिए यूज करना पड़ा क्योंकि स्पीयर के लिए वाई वाई डैश जो है वो उसके सेंटर से पास नहीं हो रहा है, वो कहीं और से पास हो रहा है, राइट, बाहर से पास हो रहा है। अब आगे बढ़ते हैं, अब तो खाली सब्सटीट्यूशन करना है, एक स्टेप और देख लो, फिर हम लोग इसके बाद में सब्सटीट्यूशन कर लेंगे। तो ये दो बार था तो मैंने उसको कॉमन कंबाइन कर दिया। देखो स्पीयर 1 स्पीयर 2 दोनों का आईसी सेम ही होगा, राइट। अब इसके बाद तो खाली सब्सटीट्यूट करना है और आंसर लाना है। तो let me substitute. तो आई का आंसर आएगा I will be equal to MR, MR है 60, okay, into LR square, LR square का मतलब 20 का स्क्वायर, तो वो हो जाएगा 400। देखो मैंने सिस्टम ऑफ यूनिट सब CGS रखा है तो CGS में आंसर आएगा upon 12 plus 2 into IC of sphere 2 by 5 MR square, R square plus MS into A square, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये 12 1 ज़ा 12 5 ज़ा, तो ये तो हो गया 2000, तो आई हो गया 2000, करेक्ट, 2000 प्लस 2 इंटू, इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसका आंसर आएगा 2 into 2 by 5, 2 by 5 into MS, MS है 50 इंटू RS, RS का स्क्वायर मतलब 100, 10 का स्क्वायर 100, ठीक है, प्लस MS मतलब 50 इंटू 20 का स्क्वायर, क्योंकि वो डिस्टेंस A 20 है। तो अब देखते हैं, ये 5 1 ज़ा होगा, ये 5 10 ज़ा होगा, करेक्ट है। तो ये हो गया 2000, तो I will be equal to what, 2000 plus 2 into bracket 2000, correct, plus ये होगा 400 इंटू 50, तो ये होगा 20,000, 20,000, राइट। तो 20,000 plus 2000, 20,000 plus 2000, answer will be 2000, 22,000, तो ये 44,000 हो गया। तो आंसर आएगा फाइनली 46,000 ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, आपको और एक बात बता देता हूँ, ये आंसर गवर्नमेंट बुक के आंसर से मैच नहीं होता, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट बुक हो सकता है कुछ करेक्शन हो गवर्नमेंट बुक में, I don't know, but देखो इस हिसाब से जैसे उन्होंने क्वेश्चन पूछा है उस क्वेश्चन के हिसाब से यही आंसर होगा, राइट। तो आप मान के चलना, आपको याद रखना मैं करेक्ट पढ़ा रहा हूँ, गवर्नमेंट बुक में रॉन्ग दिया है, राइट, उनसे कुछ तो गड़बड़ हुआ होगा शायद, पता नहीं, I don't know, but इस क्वेश्चन के हिसाब से यही आंसर आना चाहिए, 46,000 gram centimetre square. I hope all of you followed this, right. अब नेक्स्ट सम की तरफ चलते हैं। A flywheel used to prepare earthenware pots is set into rotation of 100 RPM, तो ये फ्रीक्वेंसी है। It is in the form of a disc of mass 10 kg and radius 0.4। तो डिस्क जैसा है, मास दिया है, रेडियस दिया है। अ लंप ऑफ क्ले, जिसको हम पार्टिकल मानेंगे, of mass 1.6 kg falls on it and adheres to it at a certain distance x from the center. Calculate x if the wheel now rotates at 80 RPM। मतलब सिचुएशन कुछ, पहले मैं डेटा लिख देता हूँ, देखो कि मतलब पहले एक डिस्क था जो अकेला घूम रहा था, जब अकेला घूम रहा था उसका फ्रीक्वेंसी 100 RPM था। अब उसके ऊपर कुछ गिर गया, एक मास गिर गया जो 1.6 kg का था, अब उसकी फ्रीक्वेंसी 80 हो गई, तो मास कहाँ पे गिरा होगा? तो डायग्राम बना देता हूँ। देखो पहले ये अकेला डिस्क घूम रहा है विद फ्रीक्वेंसी F1 और उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I1 है।
और अब उसके ऊपर एक मास गिर गया x distance पे, तो ऑफकोर्स ये मास भी सर्कुलर मोशन परफॉर्म करेगा और उसका अब नया moment of inertia I2 है। I2 मतलब डिस्क का moment of inertia plus mass का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। मतलब पहले मोमेंट ऑफ इनर्शिया था I1, अब है I2, और I2 क्या होगा, I1 plus इस मास का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, मतलब डिस्क तो अभी भी है प्लस ये मास भी है, राइट। तो मेरे ख्याल से तो I2 होगा I1 plus m into x square, right. अब कैसे करेंगे इस सम को, बहुत सिंपल है, सीधा देखो, नो एक्सटर्नल टॉर्क एक्ट्स, और अगर नो एक्सटर्नल टॉर्क एक्ट्स आप यूज़ कर लो law of conservation of angular momentum, तो by law of conservation of angular momentum L1 equal to L2 या I1 omega 1 equal to I2 omega 2। अब I2 क्या था, I2 is I1 plus mx square, correct, और 2 पाई 2 पाई कैंसिल। अब ध्यान से सुनना, ये फ्रीक्वेंसी को अगर मैं हर्ट्ज में कन्वर्ट भी कर लूँ, एक्चुअली ऐसा यूनिट तो हर्ट्ज है, तो मैं क्या करता, अपॉन 60। अगर मैं अपॉन 60 करता तो यहाँ पे अपॉन 60, यहाँ पे अपॉन 60 कैंसिल हो जाता। इसलिए इस प्रॉब्लम में अगर मैंने फ्रीक्वेंसी को हर्ट्ज में कन्वर्ट नहीं किया तो भी चलेगा, बट अगर आपको थोड़ा भी मन में डाउट होगा तो आप कन्वर्ट कर लेना, क्योंकि ऐसा यूनिट हर्ट्ज है। तो यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ, बस मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिस्क का mr square by 2 है, और बस अब कैलकुलेशन है, आप देख लेना, कैलकुलेशन सब्सटीट्यूट किया हुआ है, और नेक्स्ट पेज पे भी कैलकुलेशन कंटिन्यूड है। कैलकुलेशन कोई सिखाने की बात नहीं है, राइट। तो आप देखना, ये ट्रांजिशन देखना, यहाँ पे सिचुएशन था 5/2 mr square equal to, ये 100 और 80 कैंसिल हुआ, 5/2 mr square minus 4/2 mr square क्या हो जाएगा, 1/2 mr square, right. तो 1/2 mr square is equal to 4 mx square, तो एक्स स्क्वायर मिल गया, तो x मिल जाएगा, क्योंकि बड़ा m छोटा m ये सब दिया था, ये शायद 10 kg दिया था, ये 1.6 दिया था, तो आ गया आंसर x का, राइट, करेक्ट है। अब last sum 22। Starting from rest an object rolls down along an incline that rises by 3 in every 5। 3 in every 5 का क्या मतलब होता है, मतलब जब उस इंक्लाइन पे आप 5 चलोगे तो वो 3 ऊपर उठेगा, मतलब 5 सेंटीमीटर आप चलो तो वो 3 सेंटीमीटर ऊपर, तुम 3 सेंटीमीटर ऊपर चढ़ जाओगे, ऐसे कुछ ऐसे। मतलब अगर मैं चला 5 तो हाइट में कितना ऊपर उठ जाऊंगा, 3। इसको बोलते हैं that rises by 3 in every 5। तो अल्टीमेटली घुमा फिरा के उन लोग ने मुझे थीटा दे दिया, देखो ये थीटा मिल गया मुझे। कैसे साइन निकाल सकते हैं ना theta, trick by Pythagoras theorem, अगर ये 3 5 है तो ये 4 होगा, करेक्ट है। तो अब देख लेते हैं, the object gains a speed of √10, मतलब जो ऑब्जेक्ट रोल होके यहाँ तक पहुँचा होगा तो उसका स्पीड √10 है, and it travels a distance of 5/3। मतलब ये उन लोगों ने सिर्फ, ये वो प्लेन नहीं है जिसपे से बॉडी रोल हो रहा है, आप याद रखना, ये सिर्फ इसलिए दिया है ताकि हम क्या बना पाएँ, हम थीटा निकाल पाए। ऐसा भी तो हो सकता है ना। देखो किसने बोला ये 5 सेंटीमीटर का प्लेन है, ऐसा कुछ नहीं है। उन लोगों ने सिर्फ इतना बोला है कि 5 चलोगे तो 3 ऊपर चढ़ोगे, तो ऑब्वियसली 10 चलोगे तो 6 ऊपर चढ़ोगे। तो उन लोगों ने ऐसा थोड़ी बोला है कि ये प्लेन है। प्लेन का लेंथ दिया हुआ है 5/3, ये ऐसा डायग्राम है, लेंथ 5/3, ये h है, ये थीटा, और ये प्रॉब्लम डायरेक्ट है। What can be the shape ना, direct question. Velocity at the bottom is given by the formula root of 2gh by 1 plus k square by r square. H by trigonometry is L sin theta. Sin theta हम निकाल सकते हैं, sin theta is 3/5, g 10, L 5/3। Substitute करेंगे, सॉल्व करेंगे तो 1 plus k square by r square 2 आया। देखो तो k square equal to r square आएगा, ठीक है। M से मल्टीप्लाई कर लो तो m k square equal to m r square, और m k square को ही बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया I। तो moment of inertia m r square आ गया। Moment of inertia m r square किसका होता है? Moment of inertia m r square या तो रिंग का होता है या तो हॉलो सिलेंडर। तो आपका बॉडी या तो रिंग है या तो हॉलो सिलेंडर है, correct. So thanks for watching the video, see you in the next class.